glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज जो है आपने समांतर प्लेट संधारित्र को पढ़ना है, ParallelPlateCapacitor, और इसकी धारिता या कैपेसिटेंस का जो व्यंजक है, फॉर्मूला निकलेगा बच्चों, वो आपको पढ़ना है। प्यारे बच्चों, आप इस बात का आपको ध्यान देना है, एक बात का ध्यान देना है बच्चों आपको कि ये जो आप आज पढ़ रहे हैं ये बोर्ड के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हमें पूरी उम्मीद है कि बच्चों आप पूरा ध्यान देंगे और हमारा पूरा प्रयास होगा कि सारे बच्चे जो हैं इसको समझ आएँ। सबसे पहले आपको ध्यान देना है, यहाँ पर जो कैपेसिटर है, ParallelPlateCapacitor, इसको कंडेंसर भी कहा जाता है बच्चों। आपने देखा हो कि रेडियो में लगा रहता है, फैन में लगा रहता है। ये कंडेंसर अलग-अलग आकार का होता है बच्चों, सिलेंड्रिकल होता है, आपका पैरेलल प्लेट होता है, स्फेरिकल होता है, लेकिन आपके पास जो है क्या है, पैरेलल प्लेट है। तो बच्चों, इससे पहले मैंने आपको जो है धारिता पढ़ाई थी, कैपेसिटेंस पढ़ाई था कंडक्टर का, किसी चालक की धारिता पढ़ाई थी बच्चों। तो हमने आपको वहां पर बता दिया था कि ये धारिता जो है हमने सिंगल चालक की वहां पर आपको बताई थी। तो अब हमने दो चालक ले लिए हैं तो वो बन गया संधारित्र। इससे पहले जो है जो वीडियो मैंने आपको बताई थी उसमें डिटेल से मैंने बच्चों आपको संधारित्र के बारे में बता दिया है, उसका सिद्धांत क्या होता है, प्रिंसिपल क्या होता है, मैंने उसके बारे में बता दिया है। अब संधारित्र में यहाँ पर पैरेलल प्लेट है, तो बच्चों क्या होगा, हमारे पास जो है दो प्लेटें होंगी। पहली पहली धातु जो धात्विक प्लेट है, इस प्लेट को बच्चों हम धन आवेशित कर देंगे। ठीक है बच्चों, हम इसको किसी भी तरीके से धन आवेश दे देंगे। ठीक है बच्चों, ये देखिए बच्चों, हमने इसको धन आवेश दे दिया। इस प्लेट को, जो प्लेट है हमने इसको धन आवेशित दे दिया। अब दूसरी प्लेट पर जब इस पर हमने धन आवेश दे दिया, मैं कर लिख दूं यहाँ पर प्लस क्यू। ठीक है बच्चों, तो दूसरी प्लेट की अंदर वाली सतह पे, दूसरी प्लेट की अंदर वाली सतह पे ऋण आवेश प्रेरण द्वारा एक प्रभाव होता है बच्चों, प्रेरण प्रभाव होता है। अंदर वाली सतह पे क्या जाएगा, ऋण आवेश जाएगा। और जो धन आवेश, मैं यहाँ पर बना लिख नहीं रहा हूँ, जो धन आवेश है उस इस प्लेट को हम पृथ्वी से जोड़ देंगे। पृथ्वी का संकेत है बच्चों, देखो यहाँ हमने इसको किससे जोड़ दिया, पृथ्वी से जोड़ दिया। तो पृथ्वी से क्या गया, मुक्त इलेक्ट्रॉन आएंगे और इनको उदासीन कर देंगे। तो इस प्लेट पर टोटली कितना आवेश हो गया बच्चों, माइनस क्यू।
ठीक है बच्चों, एक प्लेट पर प्लस क्यू आवेश हो गए और दूसरी प्लेट पर क्या हो गया बच्चों, माइनस क्यू आवेश हो गया। अब जो है बच्चों इसका, अब हम क्या करेंगे, एक बात ध्यान देना है, ये जो प्लेट पहली प्लेट है, जो पहली प्लेट है, मैं इसको पहली प्लेट लिख दूं वन और इसको लिख दूं टू, दो प्लेट है। पहली प्लेट को इतना आवेशित किया जाता है कि उसका विभव मैक्सिमम हो जाए। ठीक है बच्चों, क्यों बच्चों, क्यों बच्चों आप बता सकते हैं इस बात को, बिल्कुल आप बता सकते हैं बच्चों, क्योंकि Q समानुपाती भी होता है, अर्थात आवेश को देने से विभव भी बढ़ता है। अर्थात हमने इस पहली प्लेट को इतना आवेशित करना है कि इसका विभव मैक्सिमम हो जाए। उस मैक्सिमम विभव के बाद अगर हम और विभव करेंगे तो वैद्युत विसर्जन हो जाएगा, ये आवेश जो हैं आपके वायुमंडल में आ जाएंगे। जिस प्रकार से एक बर्तन में आपको पानी भरना है तो उसको पूरा भर देना है तो वो मैक्सिमम पानी हो गया, और अगर उसमें और पानी भरेंगे तो वो पानी जो है क्या हो जाएगा, गिर जाएगा। उसी प्रकार से पहली प्लेट को आपने क्या करना है, इतना आवेशित करना है कि इसका पोटेंशियल मैक्सिमम हो जाए। ठीक है बच्चों, इसका पोटेंशियल मैक्सिमम होगा तो इस पर ऋण आवेश के कारण पोटेंशियल क्या होगा, कम होगा। तो इसका पोटेंशियल मान लीजिए जो पहली प्लेट है इसका पोटेंशियल भी ए है और इसका पोटेंशियल भी बी हो गया। अब पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा बच्चों। ठीक है बच्चों, इसमें क्या हो जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा, और पोटेंशियल डिफरेंस के कारण जो है यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र भी स्थापित हो जाएगा बच्चों। ये देखिए, वैद्युत क्षेत्र धन आवेश से ऋण आवेश की ओर इसमें वैद्युत क्षेत्र भी स्थापित हो गया बच्चों। मैंने यहाँ पर ई लिख दिया। ठीक है बच्चों, अब देखो वैद्युत क्षेत्र स्थापित हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस उत्पन्न हो गया। अब मान लीजिए अब ये जो प्लेट हैं इनका क्षेत्रफल ए है, प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल कितना बच्चों, ए। ये देखो बच्चों मैंने दिखा रहा हूं, और इनके दोनों के बीच की दूरी, दूरी डी है। बहुत नज़दीक नज़दीक रखने हैं बच्चों, आपको इसको दूर नहीं रखना, लास्ट में आपको बताएंगे। इसके बाद जो है ये दूरी जो है आपको कम करनी है। और अब मैं इसको लिख रहा हूं बच्चों, मैं यहाँ पर लिख रहा हूं कि हमको क्या-क्या करना है सॉल्ट में। तो बच्चों हमने क्या पढ़ना है इसमें, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, समांतर प्लेट संधारित्र, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता। ठीक है बच्चों, capacitance, capacitance of a parallel plate, ParallelPlateCapacitor, ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, हमने क्या पढ़ना है बच्चों, ये मैंने आपको बता दिया। समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक हमने इसमें पढ़ना है बच्चों। तो इसमें बच्चों क्या क्या है, इसमें क्या है, इसमें पहला पॉइंट प्लेटों का क्षेत्रफल माना, ये मानना पड़ेगा, माना प्लेटों का क्षेत्रफल जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है, प्लेटों का क्षेत्रफल बराबर मान लीजिए ए है, प्लेटों के बीच की दूरी मानी है हमने, प्लेटों के बीच की दूरी कितनी मानी बच्चों, स्मॉल डी, ठीक है। अब आवेश का पृष्ठ घनत्व, ये पहले अध्याय में ना आपको बता दिया बच्चों, आवेश का पृष्ठ घनत्व surface density of a charge sigma, ठीक है बच्चों। अब बच्चों यहां पर जो है सिग्मा का सूत्र बता देते हैं पहले। ये जो सिग्मा होता है, चार्ज डेंसिटी होती है, ये बच्चों क्यू अपॉन ए होता है। यूनिट एरिया में, एकांक क्षेत्रफल में कितना चार्ज है, इकाई क्षेत्रफल में कितना आवेश है, उसी को कहते हैं बेटा आवेश का पृष्ठ घनत्व या सरफेस डेंसिटी, ठीक है बच्चों। और इस स्थिति में जो ई होता है, ई होता है वो होता है सिग्मा, ई का सूत्र है बच्चों, ये आपको याद करना है, सिग्मा बटे के एप्सिलॉन जीरो, ठीक है बच्चों। ये सूत्र है, सिग्मा का सूत्र कितना है इतने, तो मैं इस सूत्र को, ये दो, ये देखो इस सूत्र को यहां पर लिख दूंगा, तो ई कितना आ जाएगा बच्चों, सिग्मा बटे के एप्सिलॉन जीरो, ठीक है बच्चों, दिखाई दे रहा है। अब सिग्मा का मान भी रख देंगे, ये बच्चों सिग्मा का मान क्यू बटे ए रख देंगे, रखो बच्चों क्यू बटे क्यू तो यहाँ आएगा, ए बटे में आ जाएगा के एप्सिलॉन जीरो ए, ठीक है बच्चों। इक्वेशन नंबर वन ई तो आ गया। अब बच्चों हम, आप हमें ये बताएंगे कि धारिता में अज्ञात राशि क्या है। यहाँ देखो धारिता में, यहाँ देखो बच्चों मैं बता रहा हूँ, Q बराबर सी भी, तो C बराबर क्या होता है Q अपॉन V। तो यहां पर देख इक्वेशन नंबर टू मान लेता हूं, तो ये धारिता है, ये निकालनी है, तो Q तो हमें पता है, हमें तो V निकालना है ना, हमें V निकालना है। ये देखो बच्चों ये V निकालना है, तो V निकालने के लिए हमें E और V में रिलेशन चाहिए, ठीक है बच्चों। तो E तथा ई तथा भी पोटेंशियल डिफरेंस भी में संबंध। ठीक है बच्चों, ये आपको आना चाहिए। तो कितना होता है बच्चों, E इज इक्वल टू होता है V अपॉन डी। ठीक है बच्चों, ये विभवांतर है, पोटेंशियल डिफरेंस है, दोनों प्लेटों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस है। तो बच्चों ध्यान दो, यहाँ से क्रॉस है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है बच्चों, तो V कितना आ जाएगा, V बराबर आ जाएगा बच्चों E इंटू डी। ठीक है बच्चों, और देखिए बच्चों समीकरण नंबर तीन लिख देता हूं बच्चों। यहां देखो आप, क्या E की वैल्यू पता हो नहीं हो गया, मैं Q अपॉन के एप्सिलॉन जीरो तो यहां पर रख देंगे, बहुत इजी है बच्चों, अगर आप ध्यान देंगे तो V बराबर कितना हो जाएगा, E की वैल्यू रख देंगे, कितना हो जाएगा बच्चों, Q बटे के एप्सिलॉन जीरो ए और इंटू क्या हो जाएगा D, माना इक्वेशन नंबर चार। अब बच्चों V की वैल्यू हमें प्राप्त हो गई है, C की वैल्यू हम प्राप्त कर सकते हैं। तो V का मान, V का मान समीकरण दो, समीकरण दो दिखाई दे रहा है बच्चों, यहां पर साफ दिखाया दो में रखने पर। अब देखो मैं समीकरण दो को पॉइंट आउट कर रहा हूं बच्चों, ये देखो समीकरण दो है, C बराबर Q अपॉन में V हमने निकाल दिया बच्चों। यहाँ देखो V हमको निकाला, कैसे निकाला, पहले बच्चों हमने E निकाला, ये देखो बच्चों पहले हमने क्या निकाला, E निकाला, फिर E और V में ये रिलेशन था, वहां से हमने क्या निकाल दिया, यहाँ से हमने क्या निकाल दिया, V निकाल दिया, और V की वैल्यू हमने यहाँ पे पुट करनी है, यहाँ पे रखनी है। तो अब देखो कितना हो जाएगा बच्चों, V की वैल्यू रखेंगे तो C बराबर Q बटे V की वैल्यू रख देंगे, Q इंटू डी बटे के एप्सिलॉन जीरो ए। ठीक है बच्चों, तो ये Q के साथ ऊपर, ये देखो देखो मैं बताता हूँ आपको, ये Q के साथ क्या हो जाएगा, मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा इसका, के एप्सिलॉन जीरो ए मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, और बटे में कितना होगा, Q इंटू डी। ठीक है बच्चों, Q से Q कैंसिल हो गया। तो फॉर्मूला क्या आ गया बच्चों हमारे पास, ध्यान दीजिए फॉर्मूला क्या आ गया, C बराबर के एप्सिलॉन जीरो ए अपॉन डी। ठीक है बच्चों, ये फॉर्मूला आ गया बच्चों हमारा समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक हमारे पास आ गया है। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों। अब इसके बाद जो है, इसके बाद जो है बच्चों इसका हम, ये जो फॉर्मूला है, ठीक है बच्चों, ये जो के एप्सिलॉन जीरो के एप्सिलॉन जीरो ए अपॉन डी है, इससे हम आपको ये बताएंगे कि किसी संधारित्र की धारिता किन किन बातों पर निर्भर करती हैं। तो आओ बच्चों फिर आपको इसको बताते हैं। हाँ तो बच्चों हमारे पास जो है, हमारे पास जो C की वैल्यू कितनी आई बच्चों, C बराबर, C बराबर बच्चों हमने कितना बताया था इससे पहले, के एप्सिलॉन जीरो, के epsilon zero A upon D. ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, ये अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है बच्चों, ये के प्रत्येक को मैं आप के क्या है, माध्यम का परावैद्युतांक, माध्यम का परावैद्युतांक, अर्थात प्लेटों के बीच में हमने परावैद्युतांक भरा हुआ है। इससे पहले मैंने आपको बता दिया बच्चा, परावैद्युतांक, परावैद्युत पट्टी भरी हुई है, ठीक है, परावैद्युतांक माध्यम का परावैद्युतांक है, ठीक है बच्चों। एप्सिलॉन जीरो, एप्सिलॉन जीरो क्या है, निर्वात की, निर्वात की विद्युतशीलता। इससे पहले मैंने आपको बता, बता दी बच्चों, विद्युतशीलता, परमिटिविटी, ठीक है। ए क्या है, प्लेटों का क्षेत्रफल, प्लेटों का क्षेत्रफल, ठीक है बच्चों, ए प्लेटों का क्या है, क्षेत्रफल है, ठीक है बच्चों। अब यहां पर जो है बच्चों, और डी क्या है, दोनों प्लेटों के बीच की दूरी, दोनों प्लेटों के बीच की दूरी है बच्चों, ठीक है बच्चों, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां पर जो है, मान लीजिए, मान लीजिए हम प्लेटों के बीच निर्वात कर देंगे, माना प्लेटों के बीच, प्लेटों के बीच निर्वात हो जाए, ठीक है, हो जाए या वायु हो जाए, निर्वात हो जाए, तो उस स्थिति में के कितना हो जाएगा बच्चों, वन हो जाएगा। अब देखो बच्चों, अब यहाँ पर ये जो इधर देखिए, यहाँ पर ये के जब वन हो जाएगा तो इस, इस, इस धारिता को मैंने यहाँ पर सी जीरो लिख दिया, ये निर्वात की धारिता आ गई। ये किसकी धारिता आई, ये धारिता आई माध्यम की, ये आई माध्यम में धारिता, ये किस में आई बच्चों, माध्यम में धारिता। जब आपने उसके अंदर माध्यम रखा था उसका परावैद्युतांक था बच्चों, ये माध्यम में धारिता। और ये सी जीरो जब हमने उसके बीच में निर्वात कर दिया तो के का मान बच्चों यहाँ देखो, ये तो के का मान कितना कर दिया मैंने यहाँ पे, के का मान वन कर दिया तो कितना हो जाएगा बच्चों, एप्सिलॉन जीरो ए अपॉन क्या हो जाएगा बच्चों, डी हो जाएगा। मान लीजिए बच्चों ये इक्वेशन नंबर वन है पहला वाला और ये इक्वेशन नंबर टू है, तो आप इसका रेशियो निकाल सकते हैं बच्चों, ठीक है बच्चों। अब आप इसका रेशियो निकालेंगे बच्चों, तो रेशियो कैसे निकालेंगे बच्चों बताइए। यहाँ देखो बच्चों सी दिखाई दे रहा है, मैं फिर नीचे कर रहा हूँ, सी दिखाई दे रहा है, सी जीरो दिखाई दे रहा है, तो हम निकाल देंगे सी अपॉन सी जीरो दोनों की वैल्यू। ये देखो बच्चों C upon C zero, C की वैल्यू है बच्चों K epsilon zero A upon D, और इसकी वैल्यू है बच्चों ये देखो epsilon zero A upon D, तो कितना हो जाएगा बच्चों, K epsilon zero A into D divided by epsilon zero A into D. ठीक है बच्चों, अब क्या होगा, डी से डी कैंसिल हो जाएगा, ए से ए कैंसिल, एप्सिलॉन जीरो से एप्सिलॉन जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो किसके बराबर आ गया, के के बराबर आ गया। C upon C zero is equal to K. ठीक है, या हम क्या कह सकते हैं, हम क्या कह सकते हैं, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ये देखो यहाँ देखो बच्चों, सी अपॉन सी जीरो, अर्थात अगर संधारित्र की प्लेटों के बीच परावैद्युत पदार्थ भरा है उसकी धारिता, और अगर निर्वात है उसकी धारिता का जो अनुपात है वो परावैद्युतांक के बराबर होता है। अब हम इसको अगर निकालें तो C बराबर के इंटू सी जीरो, इसका मतलब समझे बच्चों आप, इसका मतलब हुआ माध्यम की जो धारिता है वो निर्वात की धारिता की के गुनी होती है। ठीक है, अर्थात मान लीजिए जो है हमने जो है उसके अंदर जो है ये किसी का परावैद्युत पाँच है, तो माध्यम की धारिता निर्वात की धारिता की पाँच गुनी हो जाएगी। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर जो है जो के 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 की के के तीन सूत्र हमने आपको बता दिए, इससे पहले हमने आपको बताया, तो के का दूसरा फॉर्मूला भी आ गया सी अपॉन सी जीरो। ठीक है बच्चों, अब ये जो है आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि संधारित्र की धारिता, संधारित्र की धारिता की निर्भरता, संधारित्र की धारिता की निर्भरता, निर्भरता का मतलब बच्चों कि संधारित्र की धारिता किन किन बातों पर निर्भर करेगी। अब बच्चों हमने जब फॉर्मूला निकाल दिया है, फॉर्मूला जो है बच्चों हमने निकाल दिया है। ठीक है बच्चों, फॉर्मूला क्या निकाल दिया बच्चों, मैं यहां पर लिख देता हूं, C बराबर A K epsilon zero upon D. ठीक है बच्चों, ये फॉर्मूला हमने निकाल दिया। अब यहां से आप अपना आप बोलेंगे बच्चों, पहला, पहला बताइए सी प्रोपोर्शनल ए। ठीक है बच्चों, अर्थात संधारित्र की धारिता प्लेटों के क्षेत्रफल पर निर्भर करेगी। अर्थात अगर प्लेटों का क्षेत्रफल बड़ा होगा तो धारिता ज़्यादा होगी, प्लेटों का क्षेत्रफल कम होगा तो धारिता क्या होगी, कम होगी। दूसरा बच्चों, ये जो सी है ये के पर निर्भर कर, अर्थात संधारित्र की प्लेटों के बीच जो परावैद्युतांक, परावैद्युत की पट्टी रखी है उसका परावैद्युतांक कितना है। ठीक है बच्चों, और तीसरा जो है, तीसरा ये, ये एप्सिलॉन जीरो तो कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू कांस्टेंट है। और तीसरा जो है बच्चों, ये व्युत्क्रमानुपाती होगा, उल्टे अनुपात में होगा डी के। ये देखो, अर्थात अगर संधारित्र की प्लेटों के बीच की दूरी बढ़ेगी तो ये धारिता कम हो जाएगी। तो हम हमेशा कोशिश करते हैं कि संधारित्र की दोनों प्लेटें क्या हों, नज़दीक नज़दीक हों। तो लगभग लगभग इन ती, तीन चीज़ों पर संधारित्र की धारिता निर्भर करती है। पहला प्लेटों के क्षेत्रफल पे, दूसरा उनके बीच भरे परावैद्युतांक पे, तीसरा प्लेटों के बीच की दूरी पे निर्भर करती है। ठीक है बच्चों, लेकिन यहाँ उल्टा है, अर्थात आपको प्लेटों के बीच की दूरी कम करनी पड़ेगी अगर संधारित्र की धारिता आपको बढ़ानी है। ठीक है बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों कि आप हमारा channel देख रहे हैं। और आप अगली वीडियो जो है, इसी चैप्टर की अगली वीडियो जो है आपके लिए मैं लाऊंगा, potential energy of a capacitor अर्थात संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा। तो बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों, अगली वीडियो तक।